नमस्कार दोस्तों, फाइटर जेट्स की बात होते ही f35 और f22 रैप्टर की चर्चा होती है, जिन्हें बने हुए ज्यादा समय नहीं हुआ है। पर क्या आपको पता है कि America का एक और धुरंधर fighter jet है जो आज तक कभी भी कोई लड़ाई नहीं हारा है? 104 fighter jet को गिरा चुका F-15 ईगल कितना शक्तिशाली है और इसके नए मॉडल यानी कि f15 x में क्या नए बदलाव किए गए हैं, ये सब जानेंगे हम इस वीडियो में।
नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अमित और मैं स्वागत करता हूं आपका Amit updates चैनल पर।
तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। America एक सुपर पावर है, ये हम सब जानते हैं। जब भी जबरदस्त ताकतवर अमेरिकी एयरफोर्स की बात की जाती है तो अक्सर इसे f35 या f22 रैप्टर जैसे fighter jet के साथ जोड़ा जाता है। लेकिन पिछले 40 वर्षों में जिस fighter jet ने दुनिया भर में अपनी धाक जमाकर America को एक सुपर पावर होने का तमगा दिलवाया है, वो fighter jet है F-15 ईगल। यह एक ऐसा ताकतवर fighter jet रहा है जिसने दुश्मन के fighter jet को हर मुकाबले में हराया है। F-15 का विन टू लॉस रेशो एक सौ चार is to zero है, यानी आज तक दुश्मन का मुकाबला करते हुए F-15 ईगल ने दुश्मन के 104 fighter jet को धूल चटाई है और दुश्मन का कोई भी fighter jet कभी भी एक भी F-15 ईगल को नहीं गिरा पाया। यह आइकॉनिक दो इंजन वाला तेज तरार fighter jet हमेशा बाकी अमेरिकी जेट्स जैसे कि f16 आदि को एक बड़े भाई के रूप में कवर करके चलता है। F-15 ईगल अमेरिकी एयरफोर्स के लिए एयर सुपीरियॉरिटी रोल को निभाता आया है और इसकी ग्राउंड सपोर्ट देने की क्षमता भी जबरदस्त है। जहां आजकल के fighter jet 2000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से ही उड़ पाते हैं, वहीं F-15 ईगल 3000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड को भी पार कर सकता है। इसका कॉम्बैट रेडियस 2000 किलोमीटर का है और साथ ही यह एक बार में 5500 किलोमीटर तक की दूरी तय कर सकता है। इसकी सर्विस सीलिंग भी बाकी fighter jet से थोड़ी ज्यादा है। यह पैंसठ हजार फीट तक की ऊंचाई तक भी उड़ सकता है। साथ ही यह एक बार में 12 एयर टू एयर मिसाइल्स को भी ले जाने में सक्षम है, जिसमें एम वन ट्वेंटी और एम नाइन साइड वाइंडर जैसी मिसाइलें शामिल हैं। यह 24 तरह की air to ground guided missile को भी ले जा सकता है। f-16 की तरह ही America ने F-15 ईगल को कई देशों को बेचकर काफी पैसा बनाया है। इसे Japan, Israel, South Korea, Saudi Arab, Singapore व कतर जैसे देशों को बेचा गया है।
इसके लेटेस्ट मॉडल यानी कि F15X में काफी सारे नए बदलाव भी किए गए हैं, जैसे modern flight controls, new multi colour advanced cockpit, ज्यादा बड़ी रेंज के लिए ज्यादा शक्तिशाली एएसए रडार और साथ ही बहुत एडवांस्ड इलेक्ट्रॉनिक वारफेयर को भी इसमें लगाया गया है। Infrared search and track system भी इसमें लगाया गया है। इसका मतलब यह हुआ कि अब दुश्मन के fighter jet से ज्यादा तेज चलने वाला, ज्यादा मिसाइल ले जाने वाला मॉडर्न एएसए रडार वाला F-15X वाकई f35 और F-20 जैसे स्टेल्थ fighter jet के साथ मिलकर एयर सुपीरियरिटी रोल को बखूबी निभाता रहेगा। कई ऐसे मिशंस होते हैं जहां स्टेल्थ से ज्यादा ताकतवर फायर पावर या मिसाइलों की आवश्यकता होती है, जैसे कि टेररिस्ट या मिलिटेंट ग्रुप का सफाया करना हो तो वहां पर इस कम खर्चीले f22 से काफी सस्ते F-15 ईगल का कोई सानी नहीं है। F-15 ईगल की मेंटेनेंस भी काफी कम है, इसकी फ्लाइंग कॉस्ट पर आवर भी बाकी fighter jet के मुकाबले कम है। आज भले ही ज्यादा महंगे स्टेल्थी fighter jet का जमाना आ गया है, लेकिन जो रुतबा F-15 ईगल ने America को सारी दुनिया में सबसे ताकतवर देश के रूप में दिलाया है, उस काम को कोई और fighter jet नहीं कर सकता है। इसके एक सौ चार इस टू जीरो के विन टू लॉस रेशो को आज तक कोई fighter jet चुनौती नहीं दे पाया है। काफी सारे लोगों को इस बात का भी आश्चर्य है कि भारत जो 114 fighter jet की डील एमएमआरसीए के माध्यम से जल्दी ही करने वाला है, उसमें America ने f16 और F A eighteen super hornet को तो सामने रखा है, लेकिन ज्यादा ताकतवर, ज्यादा तेज, ज्यादा हथियार ले जाने में सक्षम F-15X को क्यों नहीं शामिल किया गया? इसका जवाब तो America ही दे सकता है। दोस्तों, आपकी राय में क्या कोई fighter jet F-15 ईगल के एक सौ चार इस टू जीरो रिकॉर्ड को तोड़ पाएगा या नहीं? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। साथ ही भारत को एमएमआरसीए डील में F-15 ईगल की पेशकश नहीं करने के पीछे क्या कारण हो सकते हैं, वह भी कमेंट सेक्शन में जरूर शेयर करें। दोस्तों, उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करिए, दोस्तों के साथ शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।